देवियों की तरह महिलाओं को पूजे जाने वाले इस देश में जब महिलाओं के मान सम्मान की बात आती है तो लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि हमारे देश में महिलाओं के खिलाफ होने वाली अपराधों की संख्या पिछले 10 सालों में दुगनी हो गई है। बात सिर्फ छेड़छाड़ जैसे घिनौनी काम की करे तो इस देश में आम लड़कियां तो इस हरकत का शिकार होती ही हैं, लेकिन लोग इतना गिर गए हैं कि एक्ट्रेस को भी नहीं छोड़ते। bollywood की अभिनेत्रियां भी इस छेड़छाड़ की शिकार हुई हैं। चलिए आज बात करते हैं bollywood एक्ट्रेस के साथ हुई छेड़खानी के बारे में। वैसे ये bollywood हीरोइंस के साथ छेड़छाड़ का पहला मामला नहीं है, ऐसे कई मामले लगभग हर महीने सामने आते रहते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे बताना चाहूंगा कि यदि आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर दे और बेल के आइकन पे भी क्लिक कर दे। तापसी पन्नू। हाल ही में रिलीज हुई फिल्म पिंक की हीरोइन तापसी पन्नू ने खुलासा किया है कि दिल्ली में उन्हें छेड़छाड़ का शिकार होना पड़ा, बल्कि ये उनके साथ पहली बार नहीं हुआ था। दिल्ली में तापसी का कहना है, अक्सर भीड़भाड़ वाली जगह पर लोग यहाँ वहाँ हाथ लगाते रहते हैं। असीन। bollywood और साउथ की फिल्मों में अपनी एक्टिंग से लोगों का दिल जीतने वाली खूबसूरत एक्ट्रेस असीन भी छेड़छाड़ का शिकार हो चुकी है और इवेंट के दौरान उनको एक आदमी ने कैमरे के सामने ही गलत तरीके से छुआ था। करीना कपूर खान। साल 2013 के एक इवेंट में करीना कपूर को छेड़छाड़ का सामना करना पड़ा था। बाद में बाउंसर्स ने उन्हें वहां से सुरक्षित बाहर निकाला। सोनाक्षी सिन्हा। साल 2010 में एक इवेंट के दौरान भीड़ में मौजूद कुछ लोगों के ग्रुप ने सोनाक्षी पर न सिर्फ कमेंट पास किए बल्कि उन्हें जबरदस्ती छूने की कोशिश भी की थी। हालांकि बाद में बाउंसर्स सोनाक्षी को वहां से ले गए, लेकिन इस वाक्य के बाद सोनाक्षी रोने लगी थी। सोनम कपूर। फिल्म रांझना के प्रमोशन के लिए जब सोनम एक थिएटर में पहुंची तब कुछ लोगों ने उनके साथ छेड़खानी की थी। हालांकि उनके को स्टार धनुष ने उन्हें सुरक्षित बाहर निकाल लिया था। gauhar khan. दिसंबर 2014 में Gauhar TV reality show India's Rockstar के ग्रैंड फिनाले के शूटिंग कर रही थी, तभी एक शख्स ऑडियंस के बीच से उठकर स्टेज पर आया। उसने पहले गौहर के साथ छेड़खानी की और जब गौहर ने विरोध किया तो उन्हें थप्पड़ जड़ दिया। सुष्मिता सेन। एक इवेंट में शामिल होने के बाद जब सुष्मिता सेन वापस आने के लिए अपनी कार में बैठ रही थी तब उनके साथ छेड़खानी की गई, वो भी पब्लिक के सामने। राखी सावंत। सन 2006 में मुंबई में हुए एक इवेंट के दौरान सिंगर मीका सिंह ने राखी सावंत को जबरदस्ती किस किया था। बाद में राखी ने मीका के खिलाफ पुलिस में भी मामला दर्ज करवाया था। ये खबर मीडिया में भी काफी सुर्खियों में रही थी।